सभी को नमस्कार दोस्तों, मैपिंग सीरीज में आज हमारा लेसन फोर्थ होने वाला है और आप लोगों का जो कमेंट है, रिस्पॉन्स है, बहुत अच्छा आ रहा है और मैं चाहता हूं कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाएं। तो आपकी भी जिम्मेदारी है, हम हम और आप मिलकर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इसको पहुंचा सकते हैं, क्योंकि वीडियो में व्यूज आएंगे तो मुझे भी एक मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ हम अच्छा कर रहे हैं। और मेरा ऐसा विश्वास है कि जो वीडियो हम मैपिंग के बना रहे हैं उनमें से एटलीस्ट आपका एक क्वेश्चन बने तभी इसका फ़ायदा है। और उसी कड़ी में मेरा ये रिसर्च है। जैसे आज जो वीडियो होगा वो जो एनडीए और सीडीएस में जो क्वेश्चन आए हैं अपनी UPSC Pre 2023 के बाद में जो एनडीए सीडीएस की एग्जाम लगी है, सीपीएफ की एग्जाम लगी है, उनकी जो मैपिंग के क्वेश्चन है आज हम देखने वाले हैं। और उसके साथ साथ इसमें बहुत सारे मैंने वैल्यू एडिशन भी किया है जो आपके बहुत काम आएगा। जैसे जैसे लेसन आगे बढ़ेगा देखना आपको खुद इतना आत्मविश्वास आएगा कि हम अच्छा कर रहे हैं। तो लाइक ज़रूर कर देना, लाइक करने में कुछ नहीं जाता आपका, कमेंट करके भी आप बता सकते हो। तो हमारा ये लेसन होने वाला है फोर्थ। साथ में ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी आपको, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, ऊपर study IAS with Dharmendra jakhar Telegram में भी इस नाम से सर्च करना, या ये लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, पीपीटी में भी लिंक दिया है, इस पर ओके कर सकते हो। साथ में आप इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हो, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, आपको मौका दूंगा अटेम्प्ट लेने का, ठीक है। क्वेश्चन आराम से देखो, ये क्वेश्चन किसके बारे में, लेक विक्टोरिया के बारे में। और लेक विक्टोरिया को लेकर UPSC के पुराने सालों में आपने क्वेश्चन पत्र देखे होंगे, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा मौका दे रहा हूँ, मेरे साथ साथ करो, पढ़ता हूँ क्वेश्चन, ठीक है, कि विक्टोरिया झील के बारे में आपको बात करना है, कौन से कथन इसमें सही है, ध्यान रखना। UPSC में सेम क्वेश्चन आते हैं कि ये झील चार देशों में बटी हुई है, इसका जो क्षेत्रफल है लगभग कितना है, पचास हज़ार स्क्वायर स्क्वायर किलोमीटर से अधिक है। और ये अफ्रीकन जो रिफ्ट वैली है उसका एक पार्ट है। African Rift valley बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं। आपने देखा होगा कि जो अफ्रीका महाद्वीप है उसका जो ईस्टर्न पार्ट है जहाँ पे ये रिफ्ट वैली है, वहाँ पे क्या हो रहा है, आपने देखा कि जो प्लेटें हैं मूवमेंट कर रही है, तो अफ्रीका महाद्वीप भी दो भागों में टूट रहा है। जो आप देखना ईस्टर्न जो अफ्रीका है उसके अंदर ऐसी रिफ्ट वैली बन चुकी है जहाँ पर बहुत सारी झीलें बनी है। तो आने वाले वक्त में मतलब ऐसा कहते हैं कि हज़ारों लाखों सालों में जो भी है उसमें अफ्रीका के भी पार्ट हो जाएंगे। जैसे आपने देखा होगा हमारी जो शुरुआती पृथ्वी बनी थी पेंजिया, उसका विभाजन हुआ, इसी तरह से African Rift valley बन रही है, ठीक है। तो आप इसको आराम से एक सेकंड का मौका है, वीडियो को पॉज करके अटेम्प्ट लो इसको, ठीक है। आपका क्वेश्चन आंसर क्या होने वाला है, हुबहू ऐसे ही क्वेश्चन इसके आसपास वाले क्वेश्चन UPSC Pre में मैपिंग में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ठीक है, आप वीडियो पॉज करके देख लेना क्योंकि ये लंबा वीडियो हम नहीं करना चाहते, कम समय में इसको वीडियो को हमें ख़त्म करना होता है। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये चार देशों में बटी, एक तो फैक्चुअल चीज़ें हैं, तो यहाँ पे ये कितने देशों में, तीन देशों में है, ठीक है। ये लगभग फैक्ट जो होता है आ, मान के चलते हमें नहीं पता होता, UPSC भी नहीं चाहता कि आप बहुत ज़्यादा रट्टा मारो, थोड़ा थोड़ा कॉमन सेंस लगता है, ठीक है। ये आ, सही है। पहले वाला एक को देख लेते हैं, जहाँ जहाँ एक है उनको हम काट देते हैं, यहाँ ऑप्शन निकल के आया दो। कई बार एक चीज़ और इसमें नोटिस करने वाली बात है कि इसको ना अफ्रीकन रिफ्ट वैली का पार्ट मान लेते हैं। जैसे अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप में यहाँ पे क्या है, दो रिफ्ट वैली है ऐसे, क्योंकि अफ्रीका महाद्वीप यहाँ रिफ्ट घाटियाँ बन गई है, और लेक विक्टोरिया कहाँ पे, यहाँ पे है। तो कभी कभी लोग इसको मान लेते हैं कि ये किसका पार्ट है, रिफ्ट वैली का पार्ट है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि अफ्रीकी रिफ्ट घाटी में स्थित है, तो अफ्रीकी रिफ्ट घाटी में स्थित नहीं है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी झीलें हैं, लेकिन विक्टोरिया झील कहाँ पे है, इसके बीच में है, यानी रिफ्ट घाटी के अंदर नहीं है, वहाँ पे स्थित नहीं है, वहाँ बहुत सारी झीलें स्थित है। इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी थोड़ा कंफ्यूज कर सकता था, यदि ऑप्शन ऐसे आते तो मामला गड़बड़ हो सकता था, ठीक है। तो जो मेरा आंसर निकल के आया, हो सकता है इसका आंसर आपका अलग हो, देख लेना, लेकिन जो मैंने रिसर्च किया उसके हिसाब से आंसर इसका अभी जो सामने आया आपके, ठीक है, निकल के आया। इसकी बाकी डिटेल देखते हैं, वहाँ पे भी आपका आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। थोड़ी सी इसकी डिटेल और मैपिंग देख लेते हैं। तो ये बात है, अभी जैसे ये है अफ्रीकन जो रिफ्ट वैली इस तरफ है, यहाँ पे इस तरफ है, और लेक विक्टोरिया कहाँ पे है। अच्छा, इसकी लोकेशन कहाँ पे, इक्वेटर पे है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कभी-कभी ऐसा भी आ सकता है कि लेक विक्टोरिया का स्टेटमेंट आ सकता है कि ये भूमध्य रेखा पर स्थित है, तो ये बात सही है, इक्वेटर पर स्थित है। और आप आराम से देख सकते हो देश कौन कौन से हैं इसमें, युगांडा है, ठीक है, साथ में आप इसका तंजानिया है, और इसका कुछ पार्ट किसमें, केन्या में है। तो तीन देश हो गए। तो ऑप्शन अपने वाले में उसमें क्या था, चार देश थे, तो यानी गलत हो गया, ठीक है। और यहाँ पे मैप में भी देखो स्पष्ट दिख रहा है कि इसमें रवांडा और बुरुंडी नहीं है। कई जगह क्या दे रखा है, इसका पूरा बेसिन का विस्तार जब मांगते हैं तो उसमें पांच देश माने गए, लेकिन यहाँ पे तीन देशों में, ठीक है। आप ढंग से थोड़ा रिसर्च करोगे तो उसमें पता लग जाएगा। और मैप में भी साफ दिख रहा है युगांडा, केन्या और तंजानिया में क्या है, लेक विक्टोरिया है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लेक विक्टोरिया वैसे भी इंपॉर्टेंट है। आपने नील नदी का नाम सुना होगा, जो वाइट नील और ब्लू नील ऐसे बन उनसे बनती है। तो जो वाइट नील है वो यहाँ से निकलती है, ठीक है। वाइट नील आगे जाके नील नदी बनती है, आपने देखा होगा ब्लू नील, और यहाँ से वाइट नील निकलती है। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। इसमें कई सारी और नदियाँ भी आके गिरती है। तो और इसका स्क्वायर किलोमीटर वो सब हम देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ डिटेल में क्या लिखा है कि विक्टोरिया झील अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, और विक्टोरिया झील कहाँ पे, केन्या, तंजानिया और युगांडा में है। इसका क्षेत्रफल लगभग अड़सठ हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर माना गया है, यानी अपना जो सेकंड स्टेटमेंट था वो सही था। ये दुनिया की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय झील है, याद रखना, ट्रॉपिकल वाले क्षेत्र में सबसे बड़ी झील है। और वैसे ओवरऑल देखें तो शायद इसको विश्व की तीसरी झील, बड़ी झील माना गया है। फर्स्ट, सेकंड सुपीरियर और कैस्पियन सागर आपने कभी देखा होगा, फैक्चुअल चीज़ है ना। और ताज़े पानी में सुपीरियर के बाद में ये सेकंड मानी गई है। तो ये कुछ कुछ कभी फैक्ट काम आ सकते हैं, ठीक है। और सुपीरियर के बाद में दूसरी है मीठे पानी की झील है ये, ठीक है। और इसका मुख्य जो नदी आके गिरती है, इसमें कई सारी नदियाँ गिरती है, एक कागेरा नदी भी है, और यहाँ से निकलती कौन सी है, वाइट नील निकलती है। तो सारा डिटेल आपके सामने यहाँ पे है, ठीक है। आप दोनों लैंग्वेज में, आप इंग्लिश में भी यहाँ पे आराम से स्लाइड देखना और इसको पढ़ सकते हो।
तो ये चीज़ें हैं, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, पहले भी ऐसे क्वेश्चन बने हैं, ठीक है। तो अफ्रीकन जो रिफ्ट वैली है देखो इसका पार्ट ये है, बहुत सारी रिफ्ट में झीलें बनी हुई है, इसको भी हम जब अफ्रीका महाद्वीप पढ़ेंगे तो African Rift valley को पूरा डिटेल में देख लेंगे, ठीक है। मोटा मोटी आपका यहाँ से काम बन गया होगा। आगे बढ़ते हैं, और जो क्वेश्चन भी है दोबारा देखेंगे तो अपना इसमें ये तीन देशों में तो पहला वाला स्टेटमेंट गलत हो गया तो ठीक है, फिर तो अपना आंसर वैसे भी सी निकल के आ रहा है, इसका मतलब ये रिफ्ट घाटी में स्थित नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो इस मैप में आप देखना जो अफ्रीकन जो ग्रेट रिफ्ट वैली है इसको आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। और लेक विक्टोरिया कहाँ पे, बीच में इसके, हालांकि हो सकता है उसकी संरचना में ये बनी हो। जब रिफ्ट वैली बनती है, रिफ्ट वैली कैसे बनती है आपने देखा होगा कैसे प्लेटें खिसकती है वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक ईस्टर्न है और इस तरफ भी है। यहाँ पे जैसे लेक लेक अल्बर्ट है, लेक एडवर्ट है, लेक क्यू है, इसके अलावा यहाँ पे टोगनीका ऐसे कुछ नाम लिखा हुआ है, ठीक है। लेक यहाँ पे इस तरफ लेक है, बहुत सारे लेक है जो African Rift valley के अंदर स्थित है, ठीक है। और इसका विस्तार यहाँ तक माना गया है, जो African Rift valley का विस्तार डेड सी तक माना गया है, ठीक है। ये भी कभी कभी ऐसा कुछ आ जाए, क्वेश्चन आ जाए, तो मोटा मोटी आपकी चीज़ ये समझ में आ गई होगी। क्वेश्चन के साथ में मैपिंग करेंगे तो मज़ा आता है। अप्रोच इसलिए अच्छी रहती है कि कुछ किसके हैं, यूपीएससी की एग्जाम के हैं, लेटेस्ट एग्जाम के हैं, तो वहाँ से और आत्मविश्वास आता है कि यूपीएससी इस तरीके के क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये एक आपको जो अपना मेंटरशिप सेशन चल रहा था, इस मेंटरशिप सेशन मुख्य रूप से नहीं है, इसमें क्या है, ये पीवाईक्यू वीडियो का एनालिसिस किया गया है। जैसे आपको मैं अभी करवा रहा हूँ, मैपिंग वगैरह अच्छे से करवा रहा हूँ, ऐसे ही हमने क्या किया, यूपीएससी के जो पाँच साल के पेपर है, जीएस के पेपर, ठीक है, उसके सभी क्वेश्चन पाँच सालों के, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, जितने भी क्वेश्चन आते हैं, उनका वीडियो एनालिसिस हमने किया है। और इसमें 82 वीडियो जीएस के हैं, तीन चार वीडियो उसमें पैसेज के वीडियो है, और लगभग ये पचास घंटे का कंटेंट है, आप देख सकते हो। यहाँ पे तीन टीचर ने मिलकर हमने पढ़ाया है, और इसमें बहुत सारा जो कंटेंट है, प्री एग्जाम का कंटेंट है, वो भी हम वहाँ पे फ्री में शेयर करते हैं। और कभी-कभी सप्ताह भर में एक लाइव सेशन भी करते हैं, ताकि जो बच्चों की प्रैक्टिकल समस्याएं हैं उनको हम सॉल्व करते हैं। बिजी समय में हम अपना थोड़ा सा टाइम निकालते हैं, बच्चों की मदद करते हैं। आपको भी ऐसे जुड़ना हो, मात्र इसकी फ़ीस कितनी है, ओनली नौ सौ निन्यानवे रुपये, बहुत ही कम फीस में हम इतना अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं। आपको जुड़ना हो इस कोर्स से तो ये नंबर दिए गए यहाँ पे, केवल ये नंबर है जिससे आप जुड़ सकते हो। आप इन पे कॉल करना, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। और फ़ी ओनली नौ सौ निन्यानवे, पहले ये पंद्रह सौ रुपये में था, अभी एक ऑफर चल रहा है, ठीक है। ऑफर एंड होने से पहले ये आप ज्वाइन कर लेना। आपको करना हो तो आपको नीड हो, क्योंकि पीवाईक्यू मुझे ऐसा लगता है यूपीएससी एग्जाम में सबसे बेस्ट। आप लाखों रुपए <laughs> कोचिंगों में लुटाते हो, लेकिन प्रीलिम्स कैसे निकलेगा, स्मार्ट स्ट्रेटेजी पीवाईक्यू के हिसाब से, ठीक है। ये एक मतलब हमारे चैनल को रन करने के लिए छोटे छोटे इनिशिएटिव हमें लेने पड़ते हैं। बहुत सारे बच्चों को हो सकता है बुरा लगे, लेकिन आप ये जानते हो मैं कोई पेड कोर्स नहीं चलाता हूँ। सिंपल से ये छोटे छोटे ये इनिशिएटिव लेते हैं जिनसे हमारा टीम का खर्चा निकलता है। बहुत सारे टीम मेंबर भी साथ में जुड़े हैं, बहुत सारे इनिशिएटिव साथ में लेके चलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पहले भी आए, यूपीएससी के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए कि कौन से जो शहर है, बड़े शहर है, किस नदी के किनारे स्थित है। तो ये भी एक थीम बनती है। पुराने सालों के पेपर देखोगे मैपिंग के तो उसके अंदर ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। तो क्वेश्चन को पहले आप एक बार देख लो यहाँ पे आराम से। क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सा नगर यूरोप में राइन नदी के किनारे स्थित है? यानी कुछ यूरोप की सिटीज़ है जो कुछ रिवर के जो किनारे उस पर स्थित है, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा है। तो कौन सा नगर यूरोप में राइन नदी के किनारे स्थित नहीं है? तो ऐसे करके क्या करना है, हमें जो मोटी मोटी नदियाँ हैं, भारत की नदियाँ हैं, अमेरिका की नदियाँ हैं, इनको भी जब हम स्टैटिक मैपिंग देखेंगे, इसके बाद में शायद मैं स्टैटिक मैपिंग शुरू कर दूँ। कि चार पांच वीडियो इसलिए बनाए थे, ये एक प्लानिंग स्ट्रेटेजी थी हमारी कि हम यूपीएससी की मैपिंग को समझें। अब आप में से जो सेल्फ स्टडी भी करना चाहता है ना, तो वो भी आप आराम से पढ़ाई कर सकता है कि उसको ये पता है कि मुझे मैपिंग कैसे करनी है। आराम से आप मैपिंग करो अपनी सेल्फ स्टडी के साथ में, आपको नीड नहीं कि आप वीडियो भी ज़्यादा देखो, ठीक है, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो इसको, इसमें कौन सा नगर यूरोप में राइन नदी के किनारे स्थित नहीं है, ये क्वेश्चन है। तो राइन नदी के बारे में जो डिटेल चाहिए थी अपने को यहाँ पे सारी लिख दी है, और कौन कौन से नगर और कौन कौन से देश है, ये छः देशों से होकर गुजरती है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके अलावा राइन नदी कहाँ से निकलती है, तो ये स्विस आल्प्स है, वहाँ से निकलती है। आप यहाँ पे देखना, स्विस यहाँ से निकलती है, स्विस क्या नाम है, स्विस स्विस आल्प्स, थोड़ा सा नाम अटपटा सा लग रहा है, बोलने में अटपटा लग रहा है। तो राइन नदी यहाँ से निकलती है, जो आल्प्स पहाड़ियाँ हैं वहाँ से निकल के ये जाती है किस तरफ, नॉर्थ सी की तरफ। कभी कभी ये भी आ जाता है कि कहाँ से निकलती है, कहाँ पे जाके गिरती है। राइन नदी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको काफ़ी, इसको यूरोप में इंपॉर्टेंट नदी माना जाता है। यहाँ से इसके अंदर परिवहन भी होता है, जल परिवहन का एक बड़ा एग्जाम्पल है, बहुत सारी इंडस्ट्री वगैरह इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको इसको हम क्या कह सकते हैं, यूरोप की एक बैकबोन भी कह सकते हैं। तो इम्पोर्टेंट क्या है इसमें, कौन से इसमें क्या है, जैसे स्ट्रासबर्ग फ्रांस में है, जो रोटरडैम है नीदरलैंड में है, कोलोन जर्मनी में, वीना। तो इसको हम देखेंगे तो यहाँ पे जो ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रिया से गुजरती है, लेकिन वीना जो है ऑस्ट्रिया की इस तरफ है। तो इसमें से क्या होगा, किस कौन सा स्थित नहीं है, तो वीना ऑस्ट्रिया इसका जो आंसर था। बाकी ये जितने भी है, जैसे स्ट्रासबर्ग कहाँ पे, यहाँ पे देखो फ्रांस में है, इसके अलावा कोलोन जर्मनी में है, और रोटरडैम यहाँ पे नीदरलैंड में है। तो ऐसे और भी आ सकते हैं, और नदियों के किनारे भी आ सकते हैं। तो जब आप कभी मैपिंग करो, नदियाँ देखो, थोड़ा सा सीरियस होना है कि यूपीएससी इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लेता है। बाकी आप डिटेल देखना चाहो तो यहाँ सारी डिटेल मैं पढ़ूंगा नहीं, जस्ट आपके लिए थोड़ा वैल्यू एडिशन कर दिया कि आप जब वापस एक बार स्लाइड्स को पढ़ो, पीडीएफ को पढ़ो, जो अपने टेलीग्राम पर आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, इसका कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है। आराम से जब देखो तो थोड़ा सा आपके पास पढ़ने के लिए भी होना चाहिए। यहाँ पे मैं इनको ज़्यादा लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ूंगा क्योंकि ज़्यादा काम की नहीं चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ें मैपिंग कैसे आपको करनी है। तो ये आसान था, लेकिन इस थीम पर हम और भी चीज़ें पढ़ेंगे बाद में, और नदियों को भी देखने वाले हैं। ये इंपॉर्टेंट है, राइन नदी कहाँ से निकलती है और कहाँ गिरती है, ठीक है। नॉर्थ सी कहाँ पे आप देख लिया होगा आपने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक, ये वेरी मोस्ट है, वेरी वेरी मोस्ट में वही बात है, लग सही रहा तो <laughs> ऐसे क्वेश्चन या यही क्वेश्चन आपकी यूपीएससी प्री एग्जाम में आ, आ सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप आराम से इसको क्वेश्चन को देख सकते हो। क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे लगाया गया है, आराम से देखो इसको। क्वेश्चन ये आया था कि 1950 में इसके मुहावने को बंद करने के बाद इसका मुक्त प्रवाह रोक दिया गया था। संपूर्ण नदी पाट को कचरे और ठोस तथा तरल अपशिष्ट फेंकने के स्थल यानी डंपिंग ग्राउंड में बदल दिया गया। लेकिन एनजीटी ने हाल ही में राज्य सरकार को इसके प्रयोजन के लिए विनियुक्त निधि डेडिकेट फंड निर्धारित करके इस जो डेड नदी है उसको पुनर्जीवित करने का निर्देश दिया है। हालांकि इस क्वेश्चन को आज मैंने टेलीग्राम पे शेयर किया था, जो अपना एमसीक्यू टेलीग्राम है ना, बहुत सारे बच्चों को मिलता नहीं है एमसीक्यू टेलीग्राम, तो मैं आज इसका लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है क्योंकि मुझे जो एमसीक्यू इंपॉर्टेंट लगते हैं, जैसे मैपिंग इंपॉर्टेंट लगती है तो वीडियो बना देता हूँ, और कोई एमसीक्यू इंपॉर्टेंट लगता है तो उस टेलीग्राम पे शेयर करता हूँ। वहाँ पे डेडिकेट है, मतलब दस मतलब चौदह पंद्रह हज़ार बच्चे उस पर जुड़े हैं, एमसीक्यू डालता रहता हूँ जो मुझे अच्छे लगते हैं, मुझे लगता है कि हाँ ये एग्जाम में आ सकता है, ठीक है, जो न्यूज़पेपर के करंट के या कुछ स्टैटिक के डालता रहता हूँ। तो आज मैं उसका डाल दूंगा लिंक, ठीक है, मैं भूल जाता हूँ। <laughs> तो ये इंपॉर्टेंट है, ये तो आप कर लोगे क्योंकि वहाँ पर भी लगभग सेवेंटी प्रतिशत बच्चों ने इसका सही आंसर दिया था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाईलाइट था ये। तो इसमें ये भी है कि सामने आपके लिखा भी है कौन सी नदी है, सुकापाई का नदी। अब सुकापाई का नदी है कहाँ पे है, उड़ीसा में है। उड़ीसा में कहाँ पे, जो महानदी है ना, कटक में बहती है, कटक के आस, सॉरी कटक ही होगा ना, इसमें लिखा हुआ कटक, हाँ ठीक है, कटक के आसपास की बात है। और ये क्या करती है, महानदी से निकलती है, आगे जाके फिर महानदी में मिल जाती है। तो ये आप कह सकते हो महानदी की इंपॉर्टेंट सहायक या ट्रिब्यूटरी या डिस्ट्रीब्यूटरी ऐसा कुछ बोलते हैं इसको, उसकी इंपॉर्टेंट नदी है। तो ये याद रखना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे मैंने ये द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस सब जो न्यूज़पेपर उसके आर्टिकल आया था। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने डायरेक्ट किया है किसको, उड़ीसा को, कि आप इस नदी को फिर से मतलब सुधारो, इसमें सुधार किया जाना चाहिए। बाकी मैपिंग आपको यहाँ पे ऐड कर दी गई है, ठीक है। महानदी रिवर यहाँ पे दिखाई दे रही है आपको स्पष्ट तौर पर, ठीक है, महानदी। और ये है सूकापाई का रिवर, कहाँ पे, उड़ीसा में है, ठीक है। कटक के आसपास ये नदी उससे अलग होती है, किससे, महानदी नदी से अलग होती है। बाकी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बाकी और इसमें डिटेल उड़ीसा के आसपास इसमें देखो, ये origin of the Sukapaika river यहाँ पे डिटेल दी गई है। मैप में देखना चाहो तो वो डिटेल इसमें है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस बार मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि लक्षद्वीप को लेकर क्वेश्चन आना ही आना है, क्योंकि जहां हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जी जाते हैं, जहां जहां मोदी जी जाते हैं, वहां से संभावना बनती है कि क्वेश्चन आ सकता है। पिछले दिनों में भी ऐसी मैपिंग के या कुछ जो हिस्टोरिकल पैलेस या जो कल्चरल पैलेसेज है उनके क्वेश्चन आए थे। तो और वैसे भी देखना चाहिए, इस साल लक्षद्वीप के कितने आर्टिकल आपने देखे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता, हाईलाइट रहा था, मुझे ऐसे संभावना आ सकता है। और ये क्वेश्चन आया भी था, ठीक है, यूपीएससी के एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन को आपको मौका देता हूँ, वीडियो को पॉज करो और क्वेश्चन को अटेम्प्ट लो, ठीक है, या आप अटेम्प्ट लो, अटेम्प्ट लेने की कोशिश करो इस क्वेश्चन को, आपको मौका दे रहा हूँ। चलो मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ कि लक्षद्वीप के संदर्भ में निम्न निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ठीक है, कौन सी स्टेटमेंट इसमें सही है। पहला है कि जो लक्षद्वीप है प्रवाल द्वीपों और द्वीपों से बना हुआ एक द्वीप समूह है। दूसरा है कि ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी है। और थर्ड है कि लक्षद्वीप का जो मोन मेन जो ऑक्यूपेशन है, यानी उनका जो लोगों का व्यवसाय है, किस पर डिपेंड है, टूरिज्म और उसकी सायिक गतिविधियों पर डिपेंड है। तो आप इनमें से चूज करो आराम से। चलो आपको मौका दे दिया, आपने अपना आंसर चूज किया होगा। अभी इसको देखते हैं। ये तो सबको पता है कि लक्षद्वीप किसका बना है, प्रवाल भित्तियों से बना हुआ है, प्रवाल द्वीप है। भारत में कहाँ कहाँ प्रवाल है पता होगा? <laughs> ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि भारत में कहाँ कहाँ प्रवाल है। मैं थोड़ा सा याद दिला देता हूँ कहाँ पे है प्रवाल। भारत में है कच्छ की खाड़ी में, लक्षद्वीप में, मन्नार की खाड़ी, अंडमान निकोबार, मुख्य रूप से यहाँ प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती है। अभी आपने मेरा अंडमान वाला जो वीडियो देखा होगा जिसमें हम स्कूबा डाइविंग कर रहे हैं, वहाँ पे प्रवाल भित्तियाँ थी वो। और भी जो अंडमान निकोबार है उसके कई ऐसे द्वीप है जहाँ पे प्रवाल भित्तियाँ हैं, प्रवाल पारितंत्र है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अंडमान में मैंग्रोव भी है, प्रवाल पारितंत्र भी ऐसे बहुत कम होते हैं जहाँ मैंग्रोव भी होते हैं, प्रवाल भी होते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हमारी मतलब जो इकोसिस्टम है, इन्वायरमेंट है, उसके लिए इंपॉर्टेंट है। बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन वहाँ से प्रोड्यूस होती है, कई सारी चीज़ें, ठीक है। तो इसका क्या है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है पहला वाला। दूसरा वाला ये भी सही है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी है, लगभग 32 स्क्वायर किलोमीटर में ये फैला हुआ है, सबसे छोटा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कौन सा है यूनियन टेरिटरी बताओ? जम्मू कश्मीर, ठीक है। और बाद में है लोगों का मुख्य व्यवसाय। अब इसको क्या करते हैं बच्चे, प्रथम दृष्टि देख के तुरंत एक्साइटेड होके, हाँ यार पर्यटन होगा कहाँ पे, लक्षद्वीप में। तो वहाँ पे पर्यटन कम है क्योंकि बहुत सारी एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था। अभी हाल ही में जो चर्चा में रहा था, इसीलिए तो रहा था कि लक्षद्वीप में हमें क्या करना है, पर्यटन बढ़ाना है। तो वहाँ पे चुनौतियाँ हैं कि एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर की समस्या अभी, बहुत सारे ऐसे द्वीप है जहाँ पे बहुत ज़्यादा अभी जैसे वहाँ पे इनर लाइन परमिट आपको लेना पड़ेगा, तो पर्यटन उतना वहाँ पे नहीं है। अंडमान में पर्यटन अच्छा है, ठीक है। और मुख्य व्यवसाय यहाँ के लोगों का किस पर है, कृषि, मत्स्य पालन, इन पर ज़्यादा है, ठीक है, जैसे नारियल ऐसा। तो एग्रीकल्चर और उनकी गतिविधियाँ जो है उन पर उनका मेन व्यवसाय है। तो ये आपका देखो पहला वाला सही, इसको कैसे करते हैं, अटेम्प्ट लेने का भी तरीका ये सीखना है, अदरवाइज जल्दबाजी में क्वेश्चन को गलत कर दोगे आप। इसको मोस्ट ऑफ बच्चे इसको सही मानेंगे कि पर्यटन है वहाँ पे, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाओगे कि पर्यटन का उतना नहीं है वहाँ पे। तो इसको लेके चलो पहले वाले को, पहला आपका सही है तो इसको निकाल दो।
अभी दूसरा क्या है, इसमें आप कभी कभी हो सकता है मन में आपके दमन दीव आए, है ना, कभी आए, तो ये थोड़ा फैक्ट है, और ये बताओ तो फिर आपका आंसर वैसे भी बन जाएगा एक और दो, ठीक है, अदरवाइज इसको गलत कर लोगे आप। तो ये बहुत ही आसान था। लेकिन यूपीएससी जो एग्जाम है अपनी प्रीलिम्स एग्जाम है चौबीस वाली मई में जो होने वाली है, उसमें जो क्वेश्चन आएगा मुझे ऐसा लगता है जो उनके द्वीप है ना उनको लेकर क्वेश्चन आएगा। ऐसा भी आ सकता है, लेकिन द्वीपों को लेकर आ सकता है, उसका उत्तर से दक्षिण ऐसे कुछ द्वीपों को लेकर। तो नेक्स्ट स्लाइड मैप में देख लेते हैं, ये आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। जैसे सबसे नीचे यहाँ पे है मिनिकॉय द्वीप, ओके, और यहाँ पे है नाइन डिग्री चैनल। कभी कभी ये होता है कि nine degree, eight degree, ten degree channel किस किस को अलग करते हैं। तो यहाँ पे नाइन डिग्री किसको अलग करता है, जो अपना मुख्य लक्षद्वीप है, साथ में मिनिकॉय लक्षद्वीप का एक द्वीप है दक्षिण वाला, तो किसको अलग करता है? आप ऐसा कह सकते हो, या तो ऐसा स्टेटमेंट आ सकता है कि मतलब ये जो कालपेनी द्वीप है या सुहेली द्वीप है, रीप है, उसको और मिनिकॉय को अलग करता है। या आप ऐसे कह सकते हो मुख्य लक्षद्वीप को या मिनिकॉय को अलग करता है, कौन सा, नाइन डिग्री चैनल। और जो एट डिग्री चैनल नीचे दिया हुआ है, थोड़ा दिख रहा होगा, एट डिग्री चैनल मिनिकॉय को और किसको अलग करता है, मालदीव को, ठीक है, कंफ्यूज मत होना ज़्यादा। तो एट डिग्री वाला आपका कंफर्म हो गया, मिनिकॉय आ गया यहाँ पे। अंडमान निकोबार का सबसे साउथ में द्वीप आ गया मिनिकॉय। और इसमें कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, या तो उत्तर से दक्षिण में आ सकते हैं, जैसे यहाँ पे सबसे उत्तर में कोई द्वीप है, यहाँ पे ये द्वीप है, ठीक है, चेर बेनानी ऐसा कुछ नाम है इसका। और बाद में ऐसा आ सकता है यहाँ पे जैसे चेटलट आइलैंड है, यहाँ पे किल्टन है, अमनदीवी आइलैंड है, कवरती यहाँ पे है, ठीक है, और बेंगाराम, ये कई बार चर्चा रहता है ना बेंगाराम वाला, अगाती है। यहाँ पे मतलब कुछ ही द्वीप ऐसे जहाँ पे क्या होता है पर्यटन अलाउ है, बाकी मतलब ज़्यादा अलाउ नहीं है यहाँ पे। तो ऐसे करके इसमें क्या होगा, उत्तर से दक्षिण या पूर्व से पश्चिम कर लेना, ये होमवर्क आपके लिए आज होगा, ये खुद को करना पड़ेगा। मैं आपको बता भी दूंगा, उसके बाद भी याद नहीं रहेगा जब तक आप खुद ना रब कॉपी लेके नहीं करोगे। तो याद रखना इस बार इसकी संभावना है कि यहाँ से कुछ ना कुछ पूछा जाए, ठीक है। कोई सा भी ऐसे चार ऐसे करके पूछ लेगा, थोड़ा सा आपने ये कर लेना, माइंड मैप कर लेना कि उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम, मैप जरूर देख लेना, ठीक है। क्वेश्चन आएगा इस बार ही आएगा, श्योर है। <laughs> ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। ये भी एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन भी चर्चा में रहते हैं तो आते हैं। ये इंडियन एक्सप्रेस में काफ़ी कवर हुआ था और ये चर्चा में रहा इस साल तो बन सकता है कि एक नदी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है कि ये नदी कहाँ से निकलती है, हिंदू कुश पर्वत श्रेणी से निकलती है। अब सब पर्वत श्रृंखलाएं आपको पता होनी चाहिए, हम आगे लेके चलेंगे। और ये लगभग ग्यारह सौ किलोमीटर लंबी दूरी तय करने के पश्चात कहाँ जाती है, हामून आर्द्र भूमि में प्रवाहित होती है। ये भी आ सकता है हामून वेटलैंड कहाँ पे है। इस नदी के जल के बंटवारे को लेकर दो पड़ोसी राष्ट्रों के बीच एक गंभीर विरोध चल रहा है। निम्नलिखित में से नदी की पहचान कीजिए। बताओ, आंसर चूज करो, मन में सोच लो जल्दी से, ज़्यादा टाइम नहीं है। कौन सी नदी है?
बताओ बताओ जल्दी से बताओ कौन सी नदी है। ठीक है, आपने सोच लिया होगा, नदी का नाम है हेलमंड। ठीक है, कौन सी नदी है? हेलमंद या हेलमंड। कहाँ से निकलती है ये पता हो गया आपको, हिंदू कुश पर्वत श्रेणी से निकलती है, अफगानिस्तान से बहते हुए ईरान के बॉर्डर पर कहाँ पे जाके मिलती है? हामून आर्द्रभूमि में मिलती है। हामून आर्द्रभूमि कहाँ पे? ईरान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पे। डिस्प्यूट किन के मध्य? ईरान और अफगानिस्तान के मध्य। इसको लेकर कैसे ही स्टेटमेंट बन सकते हैं, ठीक है, जो अभी हमने <laughs> चर्चा की है कि ये किसके बीच में डिस्प्यूट है, कहाँ से निकलती है, कहाँ पे जाके गिरती है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आएंगे। और ये क्वेश्चन की रेंज भी देखो ना, कितने प्यारे क्वेश्चन बनाए गए हैं। ठीक है, तो इसके बारे में सारी डिटेल यहाँ पे कहाँ से निकलती है डिटेल यहाँ पे डाल दी गई है। ठीक है, और मैपिंग आप देखना चाहो तो हिंदू कुश जो पर्वत है वहाँ से ये नदी निकलती है, निकल के कहाँ पे इसमें आती है। हामून जो है आर्द्रभूमि अभी देखा कहाँ पे है, ईरान इस तरफ है और अफगानिस्तान इस तरफ है। ठीक है, इनके बॉर्डर पर ये स्थित है। ठीक है, ऐसे मैपिंग वाले क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। ये भी बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है कि ऐसे आते हैं ना क्वेश्चन, कौन से सागर के किनारे कौन से देश स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज का जो क्वेश्चन है बाल्टिक सागर है, बाल्टिक सागर के तट पर स्थित नहीं है। क्वेश्चन को भी ध्यान से देखना, कई बार जल्दबाजी में हम क्या करते हैं, नोट नहीं पढ़ते हैं, ये नहीं पढ़ते हैं, इसको हाईलाइट कर लेना। जैसे जब आप क्वेश्चन अटेम्प्ट ले रहे हो ना, तो क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है उसको थोड़ा गोला कर लेना। जैसे अभी मैंने देखते क्या किया कि कहीं इसको जल्दबाजी में गलत ना कर बैठूँ। तो निम्नलिखित में से कौन सा देश बाल्टिक सागर के तट पर नहीं है? ठीक है, आपने अच्छी मैपिंग करेगी तो एकदम आपका आंसर सटीक होगा, एकदम सही जाएगा। ठीक है, लाटविया और पोलैंड, लाटविया और रूस, स्वीडन और रूस, स्वीडन और नॉर्वे। तो आपका आंसर क्या होगा? ये नहीं है। कौन सा? नॉर्वे नहीं है। ठीक है, नॉर्वे देखो ऊपर है, नॉर्वे या नॉर्वे जो भी है ऊपर है। और बाल्टिक सागर कहाँ पे है? यहाँ पे। तो किसकी सीमा लगती है? स्वीडन की लगती है, फिनलैंड की लगती है, एस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, यहाँ पे रूस, <clears throat> एक छोटा रूस भी स्थित है यहाँ पे। इसके अलावा पोलैंड है, जर्मनी है, ठीक है, डेनमार्क है, इन देशों की सीमा लगती है किसके साथ में? बाल्टिक सी के साथ में। तो ठीक है, इसकी सीमा, ये ऑप्शन सही नहीं था, मतलब इसमें डी वाला ऑप्शन सही नहीं था, नॉर्वे की नहीं लगती है। ठीक है, ऐसे मैपिंग करनी चाहिए आपको, बहुत ही प्यारा, आराम से आप इनको कर सकते हो। अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, लाइक शेयर जरूर कर देना, बच्चों को लाइक जरूर करना है और शेयर भी करना है यार। एक रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी से, यदि आप यहाँ तक पहुँचे और आपको जेन्युइनली ये फील होता है कि यार बहुत अच्छा कंटेंट है, शेयर करो जहाँ पे आपके ग्रुप में जुड़े हो, जहाँ पे भी, ठीक है, जो स्टूडेंट आपकी कम्युनिटी में जुड़े हैं उनके साथ शेयर करो, बहुत अच्छी मैपिंग पढ़ाई जा रही है। ठीक है, तो इसमें नौ देशों की सीमा किन के साथ लगती है? बाल्टिक जो सी है उसके साथ लगती है। यहाँ पे इस मैप में भी देख सकते हो और साथ में डिटेल भी पूरी दे दी गई है। एक बार स्लाइड जरूर पढ़ लेना, जो पीडीएफ है ना, एक बार वीडियो देख लिया और दूसरा एक बार रिविजन कर लेना इसका।
अदरवाइज थोड़ा सा वहाँ पे दिक्कत आएगी। यदि आप केवल ये वीडियो देखते हो, रिवीजन नहीं करते हो तो दिक्कत करेगा। रिवीजन में छुपा है आपकी प्री पास करने का जादू, ठीक है। तो रिवीजन जरूर करते रहना। यहाँ पे पूरा आ गया आपका कौन कौन से कहाँ पे है, तो ये लेके बाद में भी लेके चलेंगे कौन कौन से सागर के किनारे कौन से देश है, ऐसी थीम बनती है यूपीएससी की। नेक्स्ट है कौन सी झील है, लेक बालकस, ठीक है। बालकस झील किस देश में स्थित है, तो ये तो आराम से दे दिया यहाँ पे, कजाकिस्तान में स्थित है, ठीक है। ये तो ईजी वाला क्वेश्चन था आपके लिए, बहुत ही मुझे लगता है सबको पता होगा, ये तो मोस्ट ऑफ को पता होता है, क्योंकि मोटी मोटी झीलें ये लेकर हम चलते हैं, कैस्पियन सागर, अरल सी, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी में पहले आ चुके हैं। इसमें क्या करना है, सूची एक को दो से मिलाना है और इसमें क्या है, शीतोष्ण घास स्थल कहाँ कहाँ स्थित है, ये आपको देखना है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, आराम से इस क्वेश्चन का आप अटेम्प्ट लेना, आपके लिए छोड़ रहा हूँ मैं मैं आपको बता देता हूँ मैप के अंदर की कौन कौन से कहाँ पर है, बाद में इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट लेना, ठीक है। तो इस मैप में देखना आप, ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है साहब, कौन सी सेवन्थ एट्थ एनसीईआरटी में ये डायग्राम दिया गया है। तो एनसीईआरटी के साइड वाले डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, हिस्ट्री पढ़ रहे हो, नई वाली एनसीईआरटी की बात कर रहा हूँ, जहाँ ऐसे बॉक्स बने हो ना उसको एकदम लाइटली मत लेना, सिंपल चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, प्री में क्वेश्चन आते हैं वहाँ से। तो जो दो टाइप की घास होती है, कौन सी, एक ट्रॉपिकल, यानी ट्रॉपिकल कौन सी, आप इसको कह सकते हो गर्म घास बोल सकते हो, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में जो स्थित होती है, यानी कर्क और मकर के बीच में, ठीक है, दोनों तरफ जीरो डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री, कर्क और मकर के बीच में कौन सी है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है। और ऊपर जाएंगे तीस डिग्री से ऊपर या साढ़े तेईस डिग्री, तीस डिग्री से ऊपर मान के चलो, तो कौन सी होगी, टेम्परेट, यानी शीतोष्ण वाली जो घास होगी। तो आराम से इसको कर सकते हो, ठीक है। जैसे सवाना का एग्जाम्पल है तो क्या है, ये उष्णकटिबंधीय घास का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। तो इसमें ट्रॉपिकल दे, दे रखा है ना, इसमें सवाना कहाँ पे, अफ्रीका में हो गई, ब्राज़ील में कैंपोस हो गई, ठीक है, ब्राज़ील में कंपोस हो गई, कंपोज या कंपोज भी बोलते हैं। वेनेजुएला में क्या हो गया, लानोस हो गया। तो ये किस टाइप की घास है, ये ट्रॉपिकल टाइप की घास है। इसके अलावा अर्जेंटीना, ये टेम्परेट वाली कौन सी, अर्जेंटीना पंपास, ठीक है, अर्जेंटीना में क्या है, पंपास यहाँ पे। और दक्षिण अफ्रीका में कौन सी, वेल्ड घास के मैदान सुना होगा आप कभी आपने। डाउन्स कहाँ पे सुना कभी, ऑस्ट्रेलिया में सुना डाउन्स घास के मैदान। और एशिया में कौन से, स्टेपी घास के मैदान है, ठीक है। और प्रेरी घास के मैदान आपने देखे होंगे कहाँ पे, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में देखे होंगे, ठीक है। ये मैप बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ इसमें डिटेल भी दी गई, आप इसको देख लेना। मोटा मोटी घास के मैदान आपको पता होंगे। इसको पढ़ने के बाद में, स्लाइड को पढ़ने के बाद में ये क्वेश्चन आप क्या करोगे, इस स्लाइड से अटेम्प्ट लेना, खुद करना अटेम्प्ट। ऐसे सब चीज़ मैं बताऊंगा तो आपकी प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी, मैं चाहता हूँ खुद प्रैक्टिस आप भी करो, ठीक है। इसको कर लेना, बहुत ईजी है आप, आप, आपके लिए मैप देख के एकदम, ठीक है। नेक्स्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन यूपीएससी में पहले आ चुका है, शायद अभी हाल ही में भी ये कौन सा अनातोलिया पठार का ये क्वेश्चन आया था एक दो साल पहले, दो हज़ार बाईस तेईस में देखना क्वेश्चन आया हुआ है। तो इसका मतलब जो हम पढ़ रहे हैं वो सही दिशा में पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे आपको इनको मिलान करना है कि कौन से जो युग्म है सही सुमिलित है। क्वेश्चन क्या पूछा है, करेक्ट वाला पूछा ना, करेक्टली मैच।
तो इसको देखते हैं आराम से, इसको या तो वीडियो को पॉज करके आप कर सकते हो, इसको अटेम्प्ट लेना, वीडियो को पॉज करके ले लो, या आपको चलो टाइम देता हूँ एक सेकंड का मैं अटेम्प्ट लो, मैं भी आपके साथ अटेम्प्ट ले रहा हूँ इसको। तो जैसे पहला वाला कौन सा, अबिसिनिया अफ्रीका में दे रखा है, दूसरा पेटागोनिया इसमें ऑस्ट्रेलिया में दे रखा है, अनातोलिया एशिया में है, और आइबेरिया उत्तरी अमेरिका में। चलो आपने कर लिया होगा। तो जो इसमें अबिसिनिया का पठार है कहाँ पे है, इसको इथोपिया का पठार भी बोलते हैं, तो ये बात सही है। पेटागोनिया कहाँ पे है, अर्जेंटीना, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। अनातोलिया कहाँ पे है, तुर्की में, तुर्की का पठार, ये क्वेश्चन आया हुआ है अभी लेटेस्ट ही, ये बात सही है। आइबेरिया कहाँ पे है, ये स्पेन में है। तो इसमें दो वाले सही है अपने, एक और तीन, तो आंसर निकल के आ गया ना इजीली, एक और तीन सही है इसमें, बाकी दो स्टेटमेंट गलत हो गए। चलो इसको मैप में भी देख लेते हैं, मैप पे देखने से आपको ज़्यादा याद रहेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें लगाया हुआ है यहाँ पे। जो आइबेरिया वाला है स्पेन में है, इसको मेस्टा भी बोलते हैं। इसको जो अबिसिनिया का पठार है इथोपियन पठार भी बोलते हैं। पेटागोनिया यहाँ पे डेजर्ट भी है, पेटागोनिया पठार भी है। और जो अनातोलिया है कहाँ पे है, तुर्की में है। चारों आपके जो पठार आराम से हो गए। चलो आगे बढ़ते हैं। ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है आज के लिए, आपके लिए क्वेश्चन है, इसको आपको कमेंट करके बताना है यदि यहाँ तक पहुँचे हो। क्वेश्चन क्या, निम्नलिखित किस राज्य की राजधानी भूमध्य रेखा के सबसे नज़दीक है? ऐसे एक क्वेश्चन यूपीएससी में आते हैं। एक बार ऐसा क्वेश्चन पहले आया था भोपाल वाला, कौन सा जो एक है ना देशांतर को लेकर पूछा गया, इस देशांतर के नज़दीक है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। तो इसको आप कमेंट करके बताओगे, मुझे पता है इसका आंसर, लेकिन आपको कमेंट करके बताना है कि भारत की कौन से राज्य की राजधानी इक्वेटर के सबसे नज़दीक है, क्लोजेस्ट टू द इक्वेटर, ठीक है। कमेंट करके जरूर बताना यदि यहाँ तक पहुँचो, और यहाँ तक पहुँचो तो आप बहुत ही सीरियस एस्पिरेंट और फ़ायदा भी होगा आपको बहुत ज़्यादा। लास्ट में ये अपनी जो भी पीडीएफ है उनके लिंक दिए गए हैं, आप जब आप जब आपको ये पीडीएफ मिलती है तो उसके अंदर ये लिंक पे आप क्लिक कर सकते हो, अपनी वेबसाइट पे जा सकते हो, ठीक है, या वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करना। और अब तक आपने अपनी जीएस वाली P Y Q, C set P Y Q नहीं देखा है तो मस्ट आपके लिए देखना ज़रूरी है उसको। ई बुक आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही साथ बने रहना और वीडियो को वायरल कर दो ज़्यादा से ज़्यादा, इतना एफर्ट लगता है यार। अभी मैं भी आपके साथ एग्ज़ाम दे रहा हूँ, कभी-कभी मुझे लगता है कि इस समय मुझे अपने बारे में सोचना चाहिए एग्ज़ाम पास में, लेकिन मुझे ये लगता है कि जब मैं ये पढ़ ही रहा हूँ, एक्स्ट्रा टाइम तो मुझे देना नहीं है, जो मैंने स्टडी की है क्यों ना मेरा रिवीजन साथ में हो जाए आपके साथ में, तो फिर ये चीज़ें आपके साथ में शेयर करता हूँ, ठीक है। स्वार्थी नहीं होता हूँ, आपके साथ आगे बढ़ता हूँ। एग्ज़ाम निकलेगी, ज़रूर निकलेगी हमारे अच्छे प्रयासों से, ठीक है। तो आप भी स्वार्थी मत बनो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, कमेंट करके बताओ, ठीक है, कैसे आपको वीडियो लगा। मिलते हैं ऐसे ही एक और वीडियो में, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।